नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रहस्य के पार और आज इस एपिसोड में हम एक्सप्लेन करने जाएंगे वैम्पायर डायरीज के सीजन वन का एपिसोड नंबर 19। तो ये एपिसोड होने वाला खास सिर्फ STEFAN की वजह से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहीं हम पहले स्कूल में STEFAN को स्कूल आते हुए देखते हैं, जो बहुत ही डिफरेंट लग रहा था, एकदम कूल डूड टाइप बंदा लग रहा था। और वो अलीना से मिलता है, बातचीत करता है और उसे किस करता है। तभी अलीना पूछती है कि वो कैसा है, वो कहता है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और तभी अलीना कहती है उसे क्लास के लिए लेट हो रहा है और वो चली जाती है। तभी अलीना के जाते ही STEFAN अपनी डिक्की खोलता है और उसमें से अपना स्कूल बैग निकालता है और वहां हमको खाली ब्लड बैग्स देखने को मिलते हैं। यही हम काउंसिल में सुनते देखते हैं शेरिफ को, जो कहती है कि एक नहीं बाकी सारे हॉस्पिटल से ब्लड बैग्स गायब हो चुके हैं। तभी अंकल जॉन कहते हैं कि वो डेमन के साथ मिलके इस मिस्ट्री को सॉल्व करेगा। बट ये सुनकर डेमन थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि मिस्टर जॉन उसके साथ क्यों काम करना चाहते हैं, बट फिर भी डेमन एग्री कर देता है। और तभी वहां से जाने के बाद डेमन सीधा एना के घर जाता है और उससे पूछताछ करने लगता है। तभी एना कहती है कि उसने कोई ब्लड बैग चुराया नहीं है, वो इस टाउन में सिर्फ सिंपल लाइफ जीने के लिए आई है। और ये सुनने के बाद डेमन थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि अगर वो एना नहीं है और वो भी नहीं है तो कौन है जो ये सारे ब्लड बैग चुरा रहा है। यहीं हम क्लास में देखते हैं बानी वापस आ चुकी थी टाउन में और उसको देखकर अलीना खुश थी और अलीना को देखकर बानी स्माइल करती है, बट तभी वो STEFAN को देख के मुंह फेर लेती है। तभी वह क्लास के बाद अलीना बानी से पूछती है कि वो कैसी है। तभी बानी कहती है वो सही है बट इतना इजी नहीं है, उसकी ग्राम्स की डेथ हो चुकी है और वो इस सब सिचुएशन से कोप अप कर रही है, बट उसे अभी और टाइम चाहिए। और वो जानती है कि स्पेल ब्रेक हो चुका है और सारे वैम्पायर टाउन में रिलीज हो चुके हैं। और बानी कहती है कि उसकी दादी हमको इतनी वैम्पायर से बचाना चाहती थी, बट STEFAN और उसके भाई की वजह से वो नहीं हो पाया। फिर हम कैरोलाइन को आते हुए देखते हैं जो आके बानी से उसका हालचाल पूछती है और फिर बानी से कहती है कि उसको हेल्प करनी पड़ेगी उसको एक ड्रेस ढूंढवाने के लिए। तभी अलीना पूछती है किस चीज़ के लिए। तभी कैरोलाइन कहती है शायद अलीना तुम भूल गई हो कि कल मिस मिस्टिक फॉल का कंपटीशन है और तुम भी उसकी पार्ट हो। तभी अलीना को याद आता है कि उसकी माँ ने उसके लिए ये ख्वाब देखा था कि वो मिस मिस्टिक फॉल्स कंपटीशन में रहे और इसके लिए वो बिल्कुल तैयारी नहीं करती है, बट वो कंपटीशन कल ही है। फिर हम डेमन को घर जाते हुए देखते हैं। घर जाने के बाद वो STEFAN से पूछता है ब्लड बैग्स के बारे में, बट STEFAN उसे कहता है कि उसे कुछ नहीं पता और वो मना कर देता है। बट तभी डेमन कहता है you are such a liar. तभी STEFAN उसको इग्नोर करते हुए बेसमेंट में जाने लगता है और बेसमेंट में जाके वो एक फ्रिज खोलता है जिसके अंदर पूरा ब्लड बैग से भरा हुआ था। ये देखने के बाद डेमन बोलता है you are a liar and a thief. तभी डेमन बोलता है कि ये बात क्या अलीना को पता है। तभी STEFAN बोलता है कि उसे कुछ पता नहीं चलेगा और डेमन को अपनी ज़्यादा नाक नहीं अड़ानी चाहिए दूसरों के मामले में। तभी डेमन बोलता है कि ये टाउन में दूसरों को पता चल जाएगा, हम यहाँ लो प्रोफाइल रहने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि सब लोगों को पता है कि ब्लड चोरी हो रहा है। तभी STEFAN उसे इग्नोर करता है और अपना एक ब्लड बैग निकाल के वहां से जाने लगता है। यही हम देखते हैं कि अलीना, कैरोलाइन और तीन लड़कियां टाउन की इंटरव्यू देती है मिस मिस्टिक फॉल्स बनने के लिए, और उस इंटरव्यू के बाद वो सब जाते हैं डांस प्रैक्टिस के लिए, और इस डांस प्रैक्टिस में अलीना का पार्टनर STEFAN था। वहीं डांस प्रैक्टिस के बाद कैरोलाइन बानी से मिलती है और उसको बताती है कि वो मिस मिस्टिक फॉल्स बनना चाहती है और उसका सबसे बड़ा कंपटीशन और कोई नहीं अलीना ही है। तभी हम वहां पर अलीना और STEFAN को आते देखते हैं और STEFAN को देखकर बानी वहां से जाने लगती है। तभी अलीना समझ जाती है और वो उसके पीछे जाके पूछती है कि उसको क्या प्रॉब्लम है इतनी। तभी बानी बोलती है कि तुम्हें ये सब नॉर्मल लगता है बट उसके लिए ये बात नॉर्मल नहीं है, उसकी दादी की डेथ हो चुकी है सेल्वेटो ब्रदर्स की वजह से, टाउन में वैम्पायर घूम रहे हैं और बानी को ये सारी बातें नॉर्मल नहीं लगती और वो टेंस्ड है इस बारे में। फिर वो कहती है कि अलीना को वो चूज करना नहीं चाहती STEFAN और बानी के बीच में, इसलिए वो पहले ही हट जाना चाहती है, जिसकी वजह से अलीना को चूज ना करना पड़े बॉयफ्रेंड या फिर बेस्ट फ्रेंड के बीच में, और वो वहां से चली जाती है। वही हम देखते हैं कि अंकल जॉन डेमन के घर पे आ चुके थे और वो कहते हैं कि तुमने उनसे कांटेक्ट क्यों नहीं किया, हम वैम्पायर को ढूंढते हैं। तभी डेमन कहता है बहुत अच्छा मजाक है, जैसे कि तुम्हें पता ही नहीं है इस टाउन में कौन कौन वैम्पायर है। ये कहने के बाद दोनों बातचीत करने लगते हैं। तभी अंकल जॉन डेमन को बताते हैं कि एक और डिवाइस था जो गिलबर्ट डिवाइस जैसा था, जो जोनाथन गिलबर्ट ने बनाया था। वो डिवाइस मिस पर्ल्स नाम की एक वैम्पायर ने चुरा लिया था जो टूम के अंदर बंद थी, बट अब वो रिलीज हो चुकी है और उसे वो डिवाइस ढूंढना पड़ेगा और वो वैम्पायर्स के खिलाफ सबसे बड़ा हथियार है। और ये सुनने के बाद डेमन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अंकल जॉन को वहां से जाने के लिए कहता है। तभी अंकल जॉन को गुस्सा आ जाता है और वो कहते हैं कि वो पूरी काउंसिल को बता देंगे कि डेमन एक वैम्पायर है। तभी डेमन कहता है कि बता दो, मैं पूरी काउंसिल के हर एक मेंबर को मार दूंगा जिसको ये बात पता होगी, और फिर अंकल जॉन के हाथ से वो रिंग निकाल के फेंकूंगा और तुम्हें भी मार दूंगा। और ये सुनने के बाद अंकल जॉन थोड़ा डर जाते हैं और वो वहां से चले जाते हैं। फिर अगली दोपहर में हम देखते हैं कि अलारिक अलीना के घर आए थे उनको पिकअप करने के लिए मिस मिस्टिक फॉल्स कंपटीशन के लिए। तभी अंकल जॉन कहते हैं कि वो भी पिकअप करने के लिए जा सकते थे, बट तभी आंट जैना कहती है कि तुम जेरेमी के साथ आना, मैं और अलीना अलारिक के साथ जाएंगे। वहीं पार्टी में आंट जैना अलीना को तैयार कर रही थी और कैरोलाइन उसी रूम में उसको देख के बहुत ज़्यादा जेलस फील कर रही थी। वहीं हम देखते हैं कि अलीना एम्बर को हेल्प करती है जो दूसरी कंटेस्टेंट थी कि वो ज़्यादा नर्वस थी। तभी एम्बर बोलती है कि वो फ्रेश एयर लेके आती है और फिर वो आके ड्रेस पहनेगी और तैयार होगी। यहीं पर हम देखते हैं कि डेमन चुपचाप पीछे ड्रेसिंग रूम में आ जाता है और अलीना से मिलने के लिए। तभी अलीना कहती है यहाँ आना मना है, बट अलीना को बोलता है कुछ ज़रूरी बात है। तभी डेमन कहता है वो ज़रूरी बात STEFAN के बारे में है और वो बोलता है कि STEFAN ने अब तक ब्लड लेना नहीं छोड़ा है, वो अभी भी ब्लड पे ही है। तभी अलीना बोलती है उसने तो मुझसे कहा था बट तभी डेमन कहता है कि उसके पास एक फ्रिज भरा है ब्लड बैग के लिए, और जब STEFAN ब्लड लेता है तो बहुत ज़्यादा झूठ बोलता है और बहुत ही ज़्यादा मैनिपुलेटिव हो जाता है बिहेवियर में। तभी डेमन ये सब उसको बता रहा होता है, STEFAN वहां पर आ जाता है और STEFAN को देखने के बाद डेमन कहता है कि वो नीचे उसका वेट कर रहा है। तभी STEFAN थोड़ा साइको बिहेव करते हुए अलीना से बात करने लगता है, बट अलीना उससे गुस्सा हो जाती है कि उसने उससे झूठ बोला। बट STEFAN बहुत इंप्रेसिवली कहता है कि उसने सिर्फ ब्लड ही तो पिया है, वो एक वैम्पायर की नॉर्मल बात है, और वो उसको एक तरह से इग्नोर करता है ब्लड वाली बात को। पर अलीना अभी भी उससे बहुत ज़्यादा नाराज़ थी। बट तभी मिस लॉकवुड वहां पर आ जाती है और अलीना को कहती है तुम जल्दी तैयार हो, अब तक तैयार नहीं हुई, सब लोग नीचे वेट कर रहे हैं। तभी अलीना तैयार होने लगती है और STEFAN वहां से चला जाता है। STEFAN दूसरा कमरा जो एम्बर का कमरा था उसमें चला जाता है और वो गुस्सा होकर शीशे पे हाथ मार के शीशा तोड़ देता है और उसका गुस्सा नेक्स्ट लेवल होता है। तभी एम्बर अपने रूम में वापस आती है और STEFAN का चेहरा देख के एकदम डर जाती है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि अंकल जॉन और जेरेमी बैठ के बातें कर रहे थे अपने एंसेस्टर्स के बारे में। तभी जेरेमी बात करता है जोनाथन गिलबर्ट के बारे में जो 1864 में था, और जेरेमी बात करते करते एना की तरफ देखता है और वो कहता है अंकल जॉन को कि वो अभी आता है। जेरेमी एना से मिलता है और उससे माफ़ी मांगता है अपने मिसबिहेव के लिए और कहता है कि वो वैम्पायर एना के लिए बनना चाहता था, ना कि विकी के लिए। विकी तो सिर्फ उसकी दोस्त है। तभी ये सुनने के बाद एना उससे बातचीत करने लगती है और फिर जेरेमी बताता है कि उसकी बहन ने उसे झूठ बोला और उसे इन वैम्पायर के बारे में सब कुछ पता था और विकी की डेथ में भी उसी का हाथ है। ये सुनने के बाद एना थोड़ी शॉक होती है और पूछती है कि तुम अब क्या करोगे। तभी जेरेमी बोलता है कि मैं अभी तो कुछ नहीं करूंगा, बट ये अच्छी बात नहीं है। यही हम अगले सीन में देखते हैं कि STEFAN एम्बर को खींचते हुए पार्किंग लॉट की तरफ ले जा रहा है। एम्बर उसे रोक रही है और कह रही है कि उसे मिस मिस्टिक फॉल्स के कंपटीशन में जाना है, बट STEFAN फिर उसे हिप्नोटाइज करता है और कहता है कि तुम यहीं पर खड़ी रहोगी और किसी कंपटीशन में नहीं जाओगी। STEFAN अपना कंट्रोल खो देता है और एम्बर का खून पीने लगता है पार्किंग एरिया में और वो अपने आप पे बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं कर पाता। यही हम मिस मिस्टिक फॉल्स की सेरेमनी शुरू होते देखते हैं, जहां पर अलीना अपनी एंट्री पे आने लगती है, बट STEFAN को बुलाने पे वहां पर STEFAN नहीं होता। तभी डेमन STEFAN की जगह ले लेता है और अलीना का हाथ पकड़ के उसे सीढ़ियों से उतारता है और उसको डांस करने के लिए लेके जाता है। तभी अलीना डेमन से STEFAN के बारे में पूछती है कि वो कहाँ है। तभी डेमन कहता है उसे भी नहीं पता, बट तुम्हें बुरा ना लगे इसलिए मैंने उसकी जगह ले ली, वरना तुम्हारा कोई पार्टनर नहीं था। ये उसके बाद डांस करने लगते हैं और उन्हें डांस करता देख आंट जेना अलारिक से पूछती है कि अलीना डेमन के साथ क्यों डांस कर रही है और STEFAN कहाँ है। तभी अलारिक कहता है उसे भी ये डाउट है, पता नहीं कहाँ गया STEFAN.
फिर हम देखते हैं कि लास्ट में मिस मिस्टिक फॉल्स के सारे कंटेस्टेंट्स खड़े थे और उनमें से कैरोलाइन फॉर्ब्स ये कंपटीशन जीत जाती है और वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है कंपटीशन जीतकर, और अलीना भी अपनी दोस्त कैरोलाइन के लिए बहुत ही ज़्यादा खुश थी। वहीं शेरिफ जो कैरोलाइन की माँ है वो वहाँ से जाती है और देखती है कि पांच कंटेस्टेंट में सिर्फ चार ही कंटेस्टेंट है, एम्बर कहाँ है। एम्बर को ढूंढने के लिए शेरिफ उसके रूम में जाती है और वहां देखती है कि पूरा ग्लास टूटा हुआ है और खून ही खून है। वो देखने के बाद वो डेमन को बुलाती है हेल्प के लिए और डेमन को शक होता है कि ये उसके भाई की ही हरकत है और वो ये बातें अलीना को भी बताता है। फिर हम देखते हैं कि डेमन और अलीना जंगल की तरफ जाने लगते हैं और वहां पर उन्हें STEFAN भी देखने को मिलता है जो पूरी तरह से एक डिफरेंट ही पर्सन था। वहां हम देखते हैं कि STEFAN डेमन को भी मारता है धक्का और वहां से भागने की कोशिश करता है, बट तभी डेमन और अलीना का पीछा करते हुए बानी आ रही थी और बानी अपनी विच पावर से उसे कंट्रोल करती है और उसको नीचे गिरा देती हैं। उसके बाद वो होश में आता है। STEFAN में होश में आते अपनी हरकत से डर जाता है और जो उसने किया है वो उसके लिए रिग्रेट फील करता है। फिर बाद में वो शेरिफ को बुलाते हैं और शेरिफ को बुलाने के बाद एम्बर से शेरिफ पूछती है तो एम्बर कहती है कि उसको कुछ भी याद नहीं है। और फिर शेरिफ अलीना और बानी से पूछती है, बट दोनों कहते हैं कि उनने एम्बर को बेहोश हुए देखा और वो उसने डेमन को बुलाया और फिर आपको। और ये सुनने के बाद शेरिफ समझ जाती है कि उसकी मेमोरी इरेज कर दी गई है और इन दोनों लड़कियों को कुछ भी नहीं पता। तभी शेरिफ कहती है उन दोनों से कि तुम पार्टी में वापस चले जाओ, अपना मूड स्पॉइल मत करो, यहाँ से शेरिफ और डेमन सारा मामला संभाल लेंगे। यही हम देखते हैं जेरमी और एना एक साथ थे पार्टी में और ये देखकर अंकल जॉन पूछते हैं आंट जेना से कि वो लड़की कौन है। तभी आंट जेना बोलती है कि इसका नाम एना है और इसकी माँ पर्ल्स इस टाउन में नहीं है। तभी अंकल जॉन कहते हैं कि मिस पर्ल्स। तभी आंट जेना कहती है हाँ मिस पर्ल्स। ये कहने के बाद अंकल जॉन कहते हैं फिर तो मुझे इनके बारे में सब कुछ पता है। यही हम देखते हैं कि डेमन घर आ जाता है और वहां पर उसे मिस पर्ल्स और एना दिखते हैं। तभी डेमन पूछता है कि इस टाइम वो किसी से बात करने के मूड में नहीं है, बट तभी डेमन को वो एक डिवाइस थमाती है और कहती है कि जॉनथन गिलबर्ट से 1864 में ये पॉकेट वॉच समझ के चुरा लाई थी, बट ये पॉकेट वॉच नहीं है, बट कुछ है जो इम्पोर्टेंट मैटर करता है जॉनथन गिलबर्ट के लिए, और ये वो उसको गिफ्ट करना चाहती है क्योंकि वो इस टाउन में रहना चाहती है और अपनी पुरानी गलतियों के लिए माफ़ी मांगती है और वो और उसकी बेटी कुछ टाइम तक इस टाउन में आराम से रहना चाहते हैं। तभी डेमन इस बात के लिए एग्री कर देता है और उस गिफ्ट को लेकर घर में चला जाता है। यहीं हम देखते हैं STEFAN अपने रूम में था और थोड़ा गुस्सा और एग्रेशन से भरा हुआ था। तभी वहां पर एलिना आती है और वो उसको शांत करने की कोशिश करती है, बट STEFAN इस टाइम एक अलग ही बंदा था। वो अलीना को बोलता है कि वो एक मॉन्स्टर है और वो एक प्रेडेटर टाइप ऑफ पर्सन है और उससे अलीना के पास भी नहीं आना चाहिए और अलीना को अपने से दूर रहने की कोशिश करता है। बट अलीना के ना मानने पर वो अलीना पे बहुत ज़्यादा चिल्लाता है और अलीना को डराने की कोशिश करता है, बट अलीना बिना डरे उसे गले लगाती है और STEFAN भी फिर शांत हो जाता है। बट फिर एक सीक्रेट खुलता है। अलीना एक वर्वेन का इंजेक्शन लेके खड़ी थी और जैसे STEFAN शांत होता है, वो उसे वो इंजेक्शन लगा देती है और यहीं पर STEFAN बेहोश हो जाता है। तभी डेमन और अलीना मिलके उसे बेसमेंट में बंद कर देते हैं और अलीना कहती है कि वो बेसमेंट के गेट पे ही पूरी रात बैठी रहेगी। तभी डेमन भी वहीं पर बैठ जाता है और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। अब STEFAN उस बेसमेंट में बंद है। तो गाइस ये था episode number 19। I hope you like this. अब यार मैं सोचता हूँ कि STEFAN के साथ क्या होने वाला है, सबसे बड़ी टेंशन की बात है, क्योंकि उसको बेसमेंट में बंद करने से एक सॉल्यूशन थोड़ा ना निकलेगा। उसको ब्लड की जो थर्स्ट शुरू हो चुकी है वो इतनी जल्दी मिटने वाली नहीं है, तो बड़ा पंगा हो सकता है अलीना के साथ, STEFAN के साथ और डेमन के साथ। तो वो आप देखते रहिए। और शेरिफ को भी डाउट होने लगा है और अंकल जॉन तो भाई एक प्रॉब्लम बन ही चुके हैं सबके लिए। तो ये सब देखेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए भाई, कोरोना वायरस फैल रहा है। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए भाई, मेरा नया चैनल है और हर वीडियो पे लाइक कर दो यार, चार पांच ही तब तक मैंने डाली है। I hope you like this video. अगर कोई दूसरी सीरीज आप चाहते हो मैं एक्सप्लेन करूं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए like share and subscribe and sayonara.